नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर automatic switching off problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके जो फ़ोन है वो स्विच ऑफ हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, ठीक है, तो इसके पीछे दोस्तों कोई सेटिंग्स के वजह भी हो सकते हैं और कोई दूसरा वजह भी हो सकती है जिसके वजह से आपका जो फ़ोन है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो रहा है। तो वो क्या वजह हो सकती है, क्या रीज़न की वजह से ऐसा हो रहा है और कौन सा सेटिंग ऐसा है जिसके वजह से कभी-कभी फ़ोन ऐसा हो जाता है, तो वो सब मैं आपको शो करके इस वीडियो पर बताने वाला हूँ। साथ ही साथ मैं आपको सोल्यूशन बताऊँगा जिसके मदद से आप ऑटोमेटिक स्विच ऑफ प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक जरूर करें। यदि आप दोस्तों ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए, अगर दोस्तों ऑटोमेटिक स्विच ऑफ का प्रॉब्लम है, ऑटोमेटिक स्विच ऑफ का इशू आ रहा है, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे आप जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके दोस्तों आपको यहाँ पे जो है, आ, नीचे आ जाना होगा। नीचे आपको मिलेगा बैटरी एंड परफॉर्मेंस। जैसे आप बैटरी एंड परफॉर्मेंस पर जाओगे तो इस तरह का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो नीचे आपको शेड्यूल पावर ऑफ पे जाना है, पावर ऑन ऑफ में जाना है और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको पावर ऑफ टाइम और पावर ऑन टाइम दोनों को चेक कर लेना है। अगर दोस्तों आ, कोई भी बटन ऑन है तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, तो दोनों बटन को डिसेबल कर देना है। तो ये एक ऐसा सेटिंग है जिसके वजह से आपका जो फ़ोन है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाता है, ठीक है। कई बार ये होते हैं। अभी दोस्तों ये तो हो गया आपका सेटिंग, ठीक है, लेकिन दोस्तों मान लीजिए उसके बाद भी प्रॉब्लम आ रहा है और सेटिंग यहाँ पर आपने ये किया नहीं था, तो आपको करना क्या है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ सॉल्यूशंस करना होगा, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों आप जान लीजिए क्यों स्विच ऑफ होते हैं ऑटोमेटिक आपका फ़ोन। तो दोस्तों कई बार क्या होता है, हम ज़्यादा गेम प्ले करते हैं, ठीक है, तो हम ज़्यादा गेमिंग करते हैं या फिर फ़ोन को ओवर यूज़ कर देते हैं, तो उसके वजह से दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाते हैं ऑटोमेटिक स्विच ऑफ का। तो अगर आप फ़ोन को ओवर यूज़ करें तो उसके वजह से भी ऑटो स्विच ऑफ प्रॉब्लम सामने आ जाता है, क्योंकि दोस्तों फ़ोन लैग करना शुरू हो जाते हैं। अगर लैग करोगे तो ऑटो स्विच ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं। अभी दोस्तों आपको क्या करना है, अगर ऑटो स्विच ऑफ का प्रॉब्लम हो रहा है, थोड़ा सा आपको गेमिंग कम करना होगा, यूजेस कम करना होगा और चार्जिंग करते वक्त फ़ोन नहीं खेलना होगा, ठीक है। और दोस्तों फ़ोन पे आप देखिए स्टोरेज आपका फुल है पूरा, तो स्टोरेज को फ्री अप कीजिए। आप अबाउट फ़ोन पर जाके स्टोरेज देख सकते हैं, ठीक है। तो स्टोरेज वगैरह को फ्री अप कीजिए और उसके बाद दोस्तों आपके पास अगर कोई भी बैड एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है तो बैड एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल करें, क्योंकि दोस्तों बैड एप्लीकेशन से भी कभी-कभी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाते हैं, ठीक है। तो आप उन सब एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दीजिए जो बैड एप्लीकेशंस है। अभी दोस्तों नेक्स्ट पे आपको क्या करना है, ठीक है, नेक्स्ट पे दोस्तों आपको अपना फ़ोन सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, क्योंकि दोस्तों फ़ोन सॉफ्टवेयर आपको मदद करेगा यहाँ पे, ठीक है, Problem Solved करने में। तो आप जाइए फ़ोन सॉफ्टवेयर को अपडेट वगैरह कर लीजिए। तो ये सब करने के बाद सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए और करने के बाद ही आपका स्विच ऑफ Problem Solved हो जाएगा, ठीक है। तो आप यह सब सॉल्यूशन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपका जो फ़ोन है काफ़ी पुराना नहीं है तो बस यही सब सॉल्यूशन की मदद से आप Problem Solved कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके जो फ़ोन है पाँच छः साल हो चुका है तो इन सब में दोस्तों आपको प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। आ, अगर फ़ोन काफ़ी ज़्यादा पुराना है तभी प्रॉब्लम होते हैं, अगर नहीं है तो ऐसा कभी नहीं होता है, ठीक है। सिर्फ ओवर यूज़ की वजह से इस तरह का प्रॉब्लम क्रिएट हो जाते हैं। थोड़ा सा कम कर दोगे गेमिंग और रात में आ, सोते वक्त जो है अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर लोगे तो अच्छा रहेगा। इससे क्या होगा, आपको फ़ोन रेस्ट मिलेगा और आपका स्विच ऑफ Problem Solved हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ओवर यूज़ होते वक्त क्या होता है, फ़ोन ज़्यादा गर्मी हो जाते हैं, तो फ़ोन जो है रेस्ट करने के लिए या तो फिर ओवर टेम्परेचर हो जाने की वजह से वो जो है बंद हो जाते हैं, ठीक है। तो क्योंकि दोस्तों यहाँ पर रिस्क हो जाते हैं फटने का, तो इसके वजह से कभी-कभी इस तरीके का प्रॉब्लम क्रिएट हो जाते हैं ऑटो Switching Off का इशू, ठीक है। तो ये सब दोस्तों एक बेसिक सा रीज़न है, आपको पता ही होगा, लेकिन मैंने सिर्फ यहाँ पर आपको दोबारा से बता दिया है और सॉल्यूशन सेटिंग मैंने आपको सब कुछ बता दिया है शो करके। सिंपली आप प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। बाय एनी चांस अगर प्रॉब्लम एकदम से सॉल्व नहीं हो रहा है, अबाउट फ़ोन पर जाइए, फैक्ट्री रीसेट पर क्लिक करके पूरा अपना जो आ, सेटिंग है, अपना जो मोबाइल है उसको फैक्ट्री रीसेट कर दीजिएगा, ठीक है। फैक्ट्री रीसेट करने से दोस्तों फ़ोन रीसेट हो जाएगा और साथ ही साथ आपका जो यहाँ पर फ़ोन है वो एम टी हो जाएगा और ऑटोमेटिक स्विच ऑफ भी फिक्स हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.